Competition Hub के वीडियो लेक्चर में स्वागत है स्टूडेंट्स आपका। और आज मैं आपको ECONOMICS का प्रैक्टिस सेट जो वन का जो सॉल्यूशन है, एक्सप्लेनेशन, वो करवाने जा रहा हूँ। तो इसको ध्यान से समझने का प्रयास कीजिएगा स्टूडेंट्स, क्योंकि अब जो एग्जाम होगा आपका ऑनलाइन पैटर्न पे होगा और हमारी संस्थान ने आपके लिए ऑनलाइन टेस्ट अरेंज किया है, तो आप इसमें ज़रूर जुड़ जाएँ। और मात्र 499 में आपको 30 ऑनलाइन टेस्ट और साथ-साथ आपके पीडीएफ्स और वीडियो लेक्चर्स आपको दिए जाएँगे। आप मेरे साइट पे जा कर के आप इसे परचेज कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है। अगर कोई तरह का प्रॉब्लम होता है तो मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है seven zero seven zero six three four three four eight, उस पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। और ऑनलाइन टेस्ट से ज़रूर जुड़ जाएँ, क्योंकि अब जो एग्ज़ाम होगा वो ऑनलाइन पैटर्न पे होगा और बहुत सारे लोग जो हैं अभी तक ऑनलाइन एग्ज़ाम नहीं दिए होंगे, तो उनके लिए बहुत ज़रूरी है कि आप ऑनलाइन एग्ज़ाम से ज़रूर जुड़ें। ठीक है, चलिए स्टार्ट करता हूं मैं क्वेश्चन नंबर एक से ECONOMICS का। पहला क्वेश्चन है यहाँ पर, देश के लिए राष्ट्रीय आय का अनुमान किसने तैयार किया था? तो सबसे पहले जो राष्ट्रीय आय का अनुमान तैयार किया था स्टूडेंट्स, तो दादा भाई नौरोजी ने ब्रिटिश शासन के दौरान ही यह तैयार किया था। और उन्होंने उस समय प्रति व्यक्ति आय बीस रुपया बताया था। ठीक है, मा-, मासिक आय बीस रुपया बताया था। तो यह जो दिया था वो दादा भाई नौरोजी के द्वारा दिया गया था, यानी पहला आय का अनुमान जो लगाया गया है वो दादा भाई नौरोजी के द्वारा लगाया गया है। ठीक है, और इन्होंने एक बुक लिखा है, उसका नाम है poverty and un British rule in India. ठीक है, तो बहुत इंपॉर्टेंट बुक भी है, कई बार पूछा जा चुका है कि poverty and un British rule in India किसके द्वारा लिखा गया है, तो दादा भाई नौरोजी के द्वारा। और ग्रैंड मैन ऑफ इंडिया भी कहा जाता है, ओल्ड मैन सबसे, अ, जो है दादा इसीलिए लगा भी हुआ है। ठीक है, तो दादा भाई नौरोजी को याद रखना है आपको। और अर्थशास्त्र में यहाँ से ये क्वेश्चंस कई बार पूछे गए हैं, तो बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो सबसे पहले आय का गणना दादा भाई नौरोजी के द्वारा लगाया गया था। ठीक है, अब नेक्स्ट जो जिन्होंने चार नंबर ऑप्शन दिया होगा उनका सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में निम्नलिखित में से किस उद्योग में सर्वाधिक श्रम शक्ति कार्यरत है? तो स्टूडेंट्स आपको पता होगा सबसे ज्यादा जो श्रम शक्ति है, लेबर है, वो कपड़े उद्योग में लगता है, क्योंकि कपड़ा जो है वो बेसिक नीड में आता है। और सबसे ज़्यादा जो है कृषि, अ, के बाद अगर उद्योग की बात करें तो सबसे ज़्यादा श्रम जो है कपड़े उद्योग में ही प्रयोग होता है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर दो इसका सही जवाब है, वस्त्र उद्योग, कपड़ा उद्योग। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसको भारत के राजनीतिक असंतोष का जनक कहा गया है? तो राजनीतिक असंतोष का जनक जो है, अब यहाँ दादा भाई नौरोजी, सरदार भगत सिंह, महात्मा गांधी, बाल गंगाधर तिलक ऑप्शन दिए गए हैं। तो इसका सही जवाब है आपका सरदार भगत सिंह, ठीक है। ऐसे बाल गंगाधर तिलक भी कहीं कहीं मैंने देखा था, लेकिन सरदार भगत सिंह को ही रखिए। निम्नलिखित में से किसको भारत की राजनीतिक असंतोष का जनक कहा गया है? तो सरदार भगत सिंह को, ठीक है। तो याद रखना है सरदार भगत सिंह, सरदार भगत सिंह को ही राजनीतिक असंतोष का जनक कहा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। निम्नलिखित में से किससे संपत्ति की कीमतों में गिरावट आएगी? अब इनमें से क्या चीज है जिससे कि संपत्ति में गिरावट आएगी? अर्थव्यवस्था में अधिक चलन निधि, तो इससे बढ़ेगा, घटेगा नहीं। आरबीआई द्वारा रिवर्स रेपो रेट में कमी, रिवर्स रेपो रेट में कमी होगा तो मार्केट में जो है पूंजी निवेश ज़्यादा होगा, ठीक है। आरबीआई द्वारा रिवर्स रेपो रेट में वृद्धि, अर्थव्यवस्था में कम चलन निधि। हाँ, अर्थव्यवस्था में अगर मनी का जो है चलन कम होगा, ठीक है, तो उस केस में अर्थव्यवस्था में कम चल निधि होगी, तो उस केस में क्या होगा कि संपत्ति के कीमतों में क्या होगी, गिरावट आएगी, ठीक है, कीमत स्वतः घट जाएगा, ठीक है। और जब चल निधि बढ़ता है तो कीमत स्वतः जो है आपका घट जाती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमीरों की तुलना में गरीब बचत करते हैं। तो अमीर की तुलना में गरीब जो बचत करते हैं वो कम करते हैं, ठीक है, बहुत ही कम करते हैं अपने छोटे हिस्से, अपनी आय के अपेक्षाकृत बड़े हिस्से का नहीं। अमीरों की तुलना में ऐसा बात नहीं है, अपनी पूरी आय की नहीं, अपनी आय के अपेक्षा के छोटे हिस्से की। यानी गरीब जो होते हैं वो अमीरों की तुलना में ज़्यादा खर्च करते हैं, एक्सपेंड ज़्यादा करते हैं, बचत अमीरों की तुलना में जो है कम करते हैं, ठीक है। अपनी आय के अपेक्षा के छोटे हिस्से की, अपनी आय के बराबर हिस्से की। तो इसका सही जवाब, चूंकि देखिए यहाँ पे अमीर लोग की इनकम ज़्यादा होता है, तो इनकम ज़्यादा होता है तो जो बेसिक नीड है लगभग सब लोग का थोड़ा बहुत का अंतर है उतना ही होता है। तो वो अमीर लोग होता है वो बचत अपने जो भी इनकम होते हैं उसे उसके रेशियो में ज़्यादा करते हैं, जबकि गरीब आदमी का इनकम ही कम रहता है, लेकिन बेसिक नीड तो लगभग उतना करना होता है उसको, तो अपने हिस्से का बहुत कम ही बचा पाते हैं। तो छोटे हिस्से की, अपने आय के अपेक्षा के छोटे हिस्से की ही गरीब लोग बचत कर पाते हैं, जबकि अमीर लोग जिनका आय ज़्यादा है वो ज़्यादा बचत कर पाते हैं, ठीक है। इस चीज़ को समझ गए होंगे। तो जिन्होंने ऑप्शन नंबर तीन, ऑप्शन नंबर तीन किया होगा तो उनका सही हो गया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। भारत का सबसे बड़ा खनिज तेल क्षेत्र कौन सा है? तो आपको पता होगा कि भारत में जो खनिज तेल के दो तीन तो क्षेत्र ही हैं, एक असम का दिगबोई क्षेत्र है, दूसरा बम्बई का अपतट क्षेत्र है। तो सबसे ज़्यादा जो बड़ा खनिज क्षेत्र है भारत के अंतर्गत वो बम्बई का अपतट क्षेत्र ही है, जो कि मुंबई से, मुंबई जो शहर है उससे ढाई सौ किलोमीटर अंदर समुद्र में पड़ता है, ठीक है।
सॉरी ढाई सौ किलोमीटर मैंने ज़्यादा बोल दिया, उससे कम है, साठ पैंसठ किलोमीटर अंदर समुद्र में ही है, लेकिन बम्बई अपतट क्षेत्र, ठीक है, वहीं से जो है खनिज तेल निकाले जाते हैं भारत में सबसे ज़्यादा, ठीक है। वाणिज्यिक पत्रिका वाणिज्य का प्रकाशन कहाँ से होता है? जो वाणिज्यिक पत्रिका है उसका कहाँ से होता है प्रकाशन? तो वो मुंबई से। देखिए इकोनॉमी सिटी जो है आपका भारत का वो मुंबई ही है, ठीक है, आर्थिक शहर जो है मुंबई ही है और यहीं से वाणिज्यिक पत्रिका का प्रकाशन होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, सार्वजनिक वितरण प्रणाली, ठीक है, से संबंधित समिति है जो आप देख रहे होंगे वितरण प्रणाली जो हर एक गांव, हर एक जो हर एक जगह पे मौजूद है अभी, वो किस समिति की देन है? तो वेणुगोपाल समिति के द्वारा सर्वप्रथम जो है यह सार्वजनिक वितरण प्रणाली जो है समिति गठित की गई थी, तो वेणुगोपाल समिति, ठीक है। उसके बाद है औद्योगिक रुग्णता से संबंधित समिति है, यानी औद्योगिक जो विकास कम ठप पड़ जाना, वो उसके लिए कौन सी समिति बनाई गई थी? तो देखिए इसमें गोस्वामी समिति और तिवारी समिति दोनों बनाया गया था, इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, उपयुक्त दोनों, ठीक है। अब नेक्स्ट है आबिद हुसैन समिति किस मंत्रालय द्वारा गठित की गई थी? तो यह जो है आबिद हुसैन समिति जो है उद्योग मंत्रालय के द्वारा, क्योंकि उद्योग से संबंधित है तो याद रखना है उद्योग मंत्रालय के द्वारा गठित की गई थी। भारतीय संविधान में शामिल इकहरी नागरिकता किस देश के संविधान से प्रेरित है? भारतीय लोगों को क्या है, इकहरी नागरिकता मिलता है, यानी अगर आपको किसी अन्य देश की नागरिकता प्राप्त होती है तो स्वतः भारत की नागरिकता लोप हो जाएगी, ठीक है। तो एक देश एक नागरिकता आपके यहाँ है, ठीक है, एक व्यक्ति एक ही वोट दे सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये नहीं है कि केंद्र के लिए अलग और राज्य के लिए अलग, तो यहाँ पे जो है आपका इकहरी नागरिकता का प्रावधान है और यह कहाँ से लिया गया है, ब्रिटेन से। कहाँ से लिया गया है, ब्रिटेन से, ठीक है। इकहरी नागरिकता भारत में है और वह ब्रिटेन से लिया गया है, प्रेरित है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, एल के झा समिति ने किस प्रकार का सुझाव दिया था? तो ये एक वैट से संबंधित है, तो यहाँ पे एम ए एन वैट इसका एल के झा समिति का सुझाव दिया था, एम ए एन वैट से जुड़ा हुआ, वैल्यू एडेड टैक्स से संबंधित है, ठीक है। उसके बाद है नेक्स्ट, प्रथम योजना आयोग के उपाध्यक्ष कौन थे? देखिए अध्यक्ष तो प्रधानमंत्री होते हैं, जबकि उपाध्यक्ष जो उस समय थे वो गुलजारी लाल नंदा थे, ठीक है। अध्यक्ष पूछता तो जवाहरलाल नेहरू, लेकिन उपाध्यक्ष पूछ रहा है इसलिए गुलजारी लाल नंदा याद रखना है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस वर्ष विदेशी विनिमय प्रबंध अधिनियम एफ ई एम ए प्रभावी हुआ आपके देश में? तो वो उन्नीस सौ निन्यानवे से जो है एफ ई एम ए प्रभावी होता है, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। निम्नलिखित फसलों में से कौन सी फसल भारत में संसार के सभी देशों से अधिक होती है? तो देखिए, संसार में से जो भी सबसे ज़्यादा चीनी उत्पादन में भारत आगे है और चीनी की खपत में भी आगे है, ठीक है। तो पूरे अगर संसार से अगर तुलना किया जाए कि कौन सा फसल में भारत संसार सभी देशों से अधिक होती है तो गन्ना। लेकिन भारत निर्यात नहीं कर पाता क्योंकि यहाँ पे खपत भी उतना ही है, ठीक है, लेकिन उत्पादन बहुत ज़्यादा है अन्य देशों की तुलना में। भारत प्रमुख आयातक है, यानी कौन चीज़ खरीदता है भारत इनमें से, ठीक है, तो दलहन को, तिलहन को, इनमें से दोनों को। तो भारत दलहन और तिलहन जो है उतना पर्याप्त मात्रा में नहीं पूरा कर पाता है, जिस कारण से जो है इसे खरीदना पड़ता है। तो इनमें दोनों का, ठीक है, आयातक है भारत, दलहन और तिलहन दोनों चीज़ खरीदता है। भारत में सबसे अधिक कृषि भूमि किस फसल के अंतर्गत है? तो आपको पता होगा कि सबसे ज़्यादा उत्पादन भारत में अगर कृषि में एक नंबर पे है वो धान चावल है, ठीक है। सबसे ज़्यादा भारत में अगर उपजाया जाने वाला फसल कौन सा है तो चावल है। तो स्वाभाविक सी बात है कि कृषि भूमि भी सबसे ज़्यादा यहीं पे यूज होगा, तो चावल। भारत में किस फल की कृषि के अंतर्गत सर्वाधिक क्षेत्रफल है? तो किस फल का? तो भारत में किस फल की कृषि के अंतर्गत सर्वाधिक क्षेत्रफल है? केला, कटहल। केला देखिए कुछ एकदम लिमिट क्षेत्र में ही होता है, कटहल भी इक्का दुक्का, लेकिन आम अगर आप देखेंगे तो पूरे भारत में यह होता है और राष्ट्रीय फल भी है। और कृषि के अंतर्गत अगर हम देखें हॉर्टिकल्चर में तो आम सर्वाधिक क्षेत्रफल लिए हुए है, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं हम, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पर, ठीक है। मोटे अनाजों का विश्व में सबसे अधिक उत्पादक देश कौन सा है? जैसे मोटे अनाज हो गए ज्वार, बाजरा, मक्के, तो उसमें भारत एक नंबर पे, मोटे अनाज में भारत एक नंबर पे आता है। कृषि लागत एवं आयोग की स्थापना कब की गई थी? तो उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में। ये डायरेक्ट याद रखने वाला है क्वेश्चन, उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में। भारत की राष्ट्रीय आय में सर्वाधिक योगदान किसका है? तो आपको पता ही होगा सर्विस सेक्टर यानी तृतीय क्षेत्र का सबसे ज़्यादा योगदान हो गया। लेकिन जब स्वतंत्रता प्राप्त हुई थी हमारे देश को उस समय प्राथमिक सेक्टर का सबसे ज़्यादा योगदान था, लेकिन अभी क्या है सर्विस सेक्टर, सेवा क्षेत्र, जैसे रेलवे हो गया, संचार हो गए, जो भी कम्युनिकेशन, जो भी संचार माध्यम है उससे हो गए, बैंकिंग हो गया, ये सब सर्विस सेक्टर है, सॉफ्टवेयर कंपनी हो गए, तो ये सबसे अभी ज़्यादा इनकम हो रहा है भारत में राष्ट्रीय आय। भारत की राष्ट्रीय आय में किस क्षेत्र का सबसे कम योगदान है? तो द्वितीय क्षेत्र जो उद्योग है, इंडस्ट्रीज, उसका बहुत कम योगदान है, क्योंकि हमारा देश औद्योगिक रूप से बहुत पिछड़ा हुआ है, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, क्वेश्चन नंबर 24। भारत में निम्नलिखित भारत में राष्ट्रीय आय का आकलन करने के लिए उत्तरदायी सरकारी एजेंसी कौन सा है? ठीक है, तो ये जो करता है केंद्रीय सांख्यिकी संगठन, सेंट्रल स्टेटिस्टिकल ऑर्गेनाइजेशन जो है सीएसओ, वही करता है। तो केंद्रीय सांख्यिकी संगठन ही राष्ट्रीय आय का आकलन करता है। तो ऑप्शन नंबर दो जिन्होंने किया होगा उनका सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। निम्नलिखित में से किसको राष्ट्रीय आय में शामिल नहीं किया जाता है? लॉटरी जीतना, हाँ तो बिल्कुल लॉटरी जीतना आपका राष्ट्रीय आय में शामिल नहीं होगा। नए पुलों के निर्माण पर किया गया सरकारी व्यय, ये भी होगा। मालिक के कब्जे में मकानों का आरोपित किराया, इनमें से कोई नहीं। लॉटरी जीतना, लॉटरी जीतना क्या है कि वो राष्ट्रीय आय का पार्ट नहीं है, क्योंकि उसमें कोई भी श्रम बल नहीं लगता है, बल्कि वो क्या होता है कि अन्य लोगों का ही पैसा उसमें जमा होता है, तो फिर कोई लोग लॉटरी जीतते हैं तो उसको दिया जाता है, ठीक है। तो लॉटरी जीतना जो है वो राष्ट्रीय आय का आय में शामिल नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। पंचवर्षीय योजना को अनुमोदन करने वाली सर्वोच्च संस्थान कौन है? तो आपको पता ही होगा कि राष्ट्रीय विकास परिषद अनुमोदित करता है, ठीक है। अनुमोदन उसका जो देखरेख का काम राष्ट्रीय विकास परिषद के द्वारा किया जाता है, एनडीसी नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल के द्वारा, ठीक है, जिसकी स्थापना 1952 में की गई थी। विशेष आर्थिक जोन, जो स्पेशल इकोनॉमी एस ई ओ जिसको बोलते हैं, स्पेशल इकोनॉमिक एस ई जेड, ठीक है, जोन द्वारा पारित किया गया वर्ष है। किस वर्ष में आर्थिक जोन अधिनियम संसद द्वारा पारित किया गया था? तो वो है 2005 ईस्वी में ऐसा पारित किया गया था। स्पेशल इकोनॉमिक जोन भारत में महाराष्ट्र मुंबई है, ठीक है। राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन किस तिथि को हुआ अभी मैंने बताया 1952, लेकिन अब एग्जैक्ट डेट पूछ रहा है तो 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन को, ठीक है। ये सब क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट है और कई बार एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, इसलिए ये सबको बार-बार देखने से, प्रैक्टिस करने से आपका क्या होगा कि एग्जाम में बड़ी आसानी से आप इसको बना सकते हैं। सूचना प्रौद्योगिकी आईटी क्षेत्र के विश्व की 100 कंपनियों में भारत की एकमात्र कंपनी वो है कौन सा? देखिए बीएसएनएल तो ये तो संचार की है, इन्फोसिस, रिलायंस ये तो है नहीं आईटी, इन्फोसिस और विप्रो। तो विप्रो जो है अजीम प्रेम जी के द्वारा जो आ, जिसके चेयरमैन हैं अजीम प्रेम जी, तो विप्रो अभी 100 में आता है, ठीक है। तो एक नंबर, ऑप्शन नंबर एक इसका सही जवाब।
ज्ञान प्रकाश समिति का संबंध किससे था? तो ज्ञान प्रकाश समिति का संबंध जो है वो चीनी घोटाला से है। किससे है? चीनी घोटाला से है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, सुंदर राजन समिति का संबंध किससे है? देखिए ECONOMICS में समितियां बहुत महत्वपूर्ण होते हैं और ये क्वेश्चन बार-बार पूछे जाते हैं, इसलिए समितियां जरूर दो तीन बार आप पढ़ के जाइएगा। पेट्रोलियम से संबंधित है सुंदर राजन समिति, किससे संबंधित है? तो पेट्रोलियम से। रंगराजन समिति किससे संबंधित है? तो देखिए ये जो है रंगराजन, सी रंगराजन, ये भुक्त, जो है भुगतान संतुलन घाटा जो होता है उससे संबंधित है। सी रंगराजन समिति गरीबी का आकलन भी किया था। शंकर लाल गुरु समिति का संबंध किससे है? तो कृषि विपणन, जो कृषि के क्षेत्र में विपणन है, बाजार है, उससे संबंधित है शंकर लाल। उसके बाद देखिए नरसिम्हन समिति, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको एकदम नहीं भूलिएगा। नरसिम्हम समिति बैंकिंग क्षेत्र में सुधार से संबंधित है। विश्व में रेशम उत्पादन में अग्रणी राष्ट्र कौन सा है? तो सबसे ज्यादा रेशम उत्पादक उत्पादित देश जो है राष्ट्र वो चीन है, रेशम सबसे ज्यादा वहीं पे होता है। उद्योगों के विकास तथा औद्योगिकीकरण की रणनीति किस योजना की अंग थी? तो आपको पता होगा कि द्वितीय पंचवर्षीय योजना में जो है सबसे ज्यादा पीसी महालनोबिस मॉडल पे जो आधारित है उसमें औद्योगिकीकरण पे ध्यान दिया गया था, ठीक है। तो द्वितीय पंचवर्षीय योजना। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, द्वितीय पंचवर्षीय योजना में सर्वाधिक परिव्यय किस भाग पर किया गया? तो परिवहन एवं संचार, ऊर्जा, भारी उद्योग। अब देखिए उद्योग का तो स्थापना किया गया, लेकिन खर्चा जो किया गया था वो परिवहन और संचार पे किया गया था, क्योंकि इसी माध्यम से औद्योगिक विकास संभव था। किस पंचवर्षीय योजना के दौरान देश में तीन लौह इस्पात? तो द्वितीय। ये सारे जितने भी औद्योगिक हैं वो द्वितीय पंचवर्षीय योजना की ही देन है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, भारत में सहायता क्लब की स्थापना किस पंचवर्षीय योजना अवधि में की गई थी? तो द्वितीय पंचवर्षीय योजना में। किस पंचवर्षीय योजना ने अपनी प्राथमिकता को विकास से हटाकर प्रतिरक्षा की ओर केंद्रित किया? तो जब युद्ध होगा, ठीक है, तो ये जो है यह चतुर्थ पंचवर्षीय योजना में सबसे ज्यादा जो है पंचवर्षीय योजना प्राथमिकता विकास से हटाकर प्रतिरक्षा, ठीक है, अपनी रक्षा करने पर फोकस किया, चतुर्थ। नेक्स्ट, और यही कृषि से संबंधित भी सबसे ज्यादा विकास चतुर्थ पंचवर्षीय योजना में ही हुआ है। और जो भी अकाल उकाल जो भी आया था, हरित क्रांति भी इसी में के दौरान हुआ है, और भारत चीन युद्ध भी इसी समय हुआ था।
न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम का प्रारंभ किस पंचवर्षीय योजना के द्वारा किया गया था? तो पांचवी, गरीबी उन्मूलन भी इसी में किया गया है, पांचवी पंचवर्षीय योजना का ही देना है। और न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम का प्रारंभ भी पंच, पांचवी पंचवर्षीय योजना में ही किया गया है। सातवीं पंचवर्षीय योजना का कालावधि कौन सा है? तो पचासी से नब्बे। पचासी से नब्बे कौन सा है? तो 1950 से शुरू कीजिए, पाँच पाँच वर्ष का है, बीच में दो तीन जो है गैप भी है, योजना अवकाश जिसको बोलते हैं, ठीक है। तो सातवीं याद रखना है पचासी से नब्बे। अब देखिए आठवीं तो नब्बे से क्या हो जाएगा? तो यहाँ पर बीच में गैप होता है दो साल का योजना अवकाश होता है, फिर बिरानवे से संतानवे जो है आपका आठवीं पंचवर्षीय योजना है। निम्नलिखित में से किस पंचवर्षीय योजना में आर्थिक समृद्धि की दर अपने लक्ष्य से अधिक रही? तो आठवीं पंचवर्षीय योजना में जो है विकास बहुत ज़्यादा हुआ है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर जो है मॉडल एलपीजी लाया जाता है, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन, और किसके द्वारा? तो मनमोहन सिंह के द्वारा, ठीक है। तब जाकर के विकास बहुत ही ज़्यादा हुआ था, अपने लक्ष्य से ज़्यादा हुआ था। अर्थव्यवस्था के विकास के लिए केंद्रीकृत नियोजन सर्वप्रथम कहाँ अपनाया गया था? तो यह जो है सोवियत संघ में, पूर्व सोवियत संघ जो रूस है वहीं पे अपनाया गया था, क्योंकि वहीं गए थे पंडित जवाहरलाल नेहरू और वहीं से सीख करके जो है आए थे और भारत में भी लागू किया था सोवियत संघ से। राष्ट्रीय योजना समिति की रिपोर्ट कब प्रकाशित हुई? तो यह उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में जो है राष्ट्रीय योजना समिति की रिपोर्ट प्रकाशित हुई। नेक्स्ट है, भारत सरकार ने एक पृथक विभाग नियोजन एवं विकास विभाग कब खोला गया था? तो 1944 ईस्वी में। कब खोला गया था? तो 1944 ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। निम्न में से किस अर्थशास्त्री ने विकासशील देशों के लिए रोलिंग प्लान की अवधारणा जो है विकसित समर्थन किया था? तो यहाँ पर इसका जो है गुन्नार मिडल जो थे उन्होंने पीपीपी मॉडल लाया था, ठीक है। तो निम्न से किस अर्थशास्त्री ने विकासशील देशों के लिए रोलिंग प्लान की अवधारणा का सर्वप्रथम समर्थन किया था? तो गुन्नार मिर्डल, ठीक है, रोलिंग प्लान जिसको पीपीपी मॉडल भी कहते हैं। आर्थिक नियोजन विषय है, तो देखिए आर्थिक नियोजन जो विषय है वो केंद्र और राज्य दोनों का रहता है, तो इसलिए हम इसको समवर्ती सूची के अंतर्गत ही रखते हैं कि आर्थिक नियोजन, ठीक है। नियोजन जो शब्द आया है वो अटल बिहारी वाजपेयी के समय में आया है और आर्थिक नियोजन जो है वह दोनों केंद्र और राज्य का विषय है। भारत में योजना के आरंभ से किसी भी पंचवर्षीय योजना में अनाच्छादित कुल वर्षों की संख्या है, तो भारत में योजना के आरंभ से किसी भी पंचवर्षीय योजना में अनाच्छादित कुल वर्षों की संख्या छः है, ठीक है। Next question, question fifteen number question जो कि लास्ट है इस सेट का, किस पंचवर्षीय योजना के दौरान आर्थिक समृद्धि दर लक्ष्य से अधिक नहीं थी? तो आपको पता होगा कि द्वितीय में जो है वो अपने लक्ष्य से अधिक नहीं हो पाया था, ठीक है। पांचवी में भी है, छठी में भी है, प्रथम में भी है, ठीक है। तो द्वितीय में नहीं हो पाया था, लक्ष्य से अधिक नहीं हुआ था। तो पंचवर्षीय योजना आ, मैंने थ्योरी में भी करवाया था, तो उसको आप अच्छे से कर लें। अगर आपके पास पीडीएफ्स नहीं है, नोट्स नहीं है, तो आप हमारे नंबर पे seven zero seven zero six three four three four eight पर कांटेक्ट कर सकते हैं। आपको बहुत ही मिनिमम कॉस्ट मात्र फोर नाइन्टी नाइन में thirty online test plus PDFs plus video lectures आपको दिए जा रहे हैं, तो इससे ज़रूर जुड़िए। अगर अच्छा लगता है लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और नीचे ज़रूर लिखिए कि सर इसको जारी रखिए, वीडियो को जारी रखिए, जिससे हमको मोटिवेशन मिलेगा और हम आपको नए वीडियो डालते रहेंगे, ठीक है। चलिए आज के लिए इतना ही। Thank you so much watching for this video.